एक दो नहीं बल्कि चार चार रेसिपी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, वो भी सिर्फ एक चीज़ कच्चे आम से, जो हम कम से कम पंद्रह दिन Store करके रख सकते हैं, महीनों दिन तक भी रख सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। चटपटी मैंगो स्लाइस जिसे देखते ही मुंह में पानी आ जाए, खट्टी मीठी मुरब्बा जिसे हम पूरी पराठा रोटी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, ऐसी चटनी जो इडली डोसा समोसा रोटी पराठा हर एक चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम कच्चे आम को बढ़िया से धो लेंगे रगड़ रगड़ के। कोई भी सब्जी हो फ्रूट्स हो बिना धोए यूज नहीं करना चाहिए। तो मैं आम, धनिया पत्ता, हरी मिर्च सब कुछ धो के रख लूँगी। एक आम लूँगी जिसे मैं छील रही हूँ, अभी आप देख सकते हैं। तो ये हल्का हल्का ना पीला दिख रहा है, मतलब कि हल्का पका हुआ है। वैसे ये मीठा नहीं लगेगा, खट्टा ही लगेगा। इसे हम बढ़िया से छील लेंगे। छीलने के बाद हम इसे स्लाइस करेंगे, एकदम पतला पतला बराबर बराबर स्लाइस रखेंगे। अब इसके लिए मसाला बना लेते हैं। तो मसाले में लाल मिर्च लेंगे, आ, बहुत ज़्यादा तीखा वाला नहीं लेंगे। यदि कश्मीरी लाल मिर्च हो तो और भी बढ़िया रहेगा। इसमें ना हम फ्रूट्स सॉल्ट डालेंगे या फिर सेंधा नमक, और ये दोनों ना हो तो सादी नमक मिला लेंगे बढ़िया से। और हम क्या करेंगे कि आम के ऊपर से छिड़क देंगे और थोड़े से बचा के रखेंगे बाद के लिए। इसमें थोड़ी सी भुनी हुई जीरा भी डाल देंगे। अब ये मिक्स कर लेंगे और एक स्टिक लेंगे पतला सा, यदि स्टिक ना हो तो टूथपिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे बढ़िया से इसको सेट कर देंगे एक एक करके। वैसे स्टिक ना हो तो हम ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन स्टिक वाला ना थोड़ा देखने में अच्छा लगता है और एक स्टिक में बहुत सारे आ जाते हैं। इसे देखकर आपको अपने बचपन की याद आए कि नहीं कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। वैसे इसे मैं बनाते हुए अपने बचपन को याद कर रही हूँ, क्योंकि ये वाली जो चटपटी मैंगो है ना, हमने बहुत खाए हैं बचपन में। अब तो जैसे मिलता ही नहीं है गांव, वो बगीचा, वो कच्चा कच्चा आम, तो अब वो मज़ा रहा नहीं, लेकिन हम इसे खा करके अपने बचपन को याद कर सकते हैं। मसाले में से जो बची है ना, वो मसाला हम इसके ऊपर छिड़क देंगे और ये हमारी चटपटी मैंगो बन के तैयार है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको। आगे चलते हैं। खट्टी मीठी मुरब्बा बनाने के बहुत तरीके होते हैं, लेकिन ये वाला जो तरीका है ना, सिर्फ और सिर्फ दो मिनट में बनते हैं, बहुत ही आसानी से मिनटों में बहुत ही टेस्टी भी बनेगा। तो सबसे पहले तो आम को छील लेंगे, धो लेंगे और फिर इसको ग्रेट कर लेंगे, मोटा मोटा या फिर पतला पतला, आप जैसे चाहो वैसा ग्रेट कर लो, लेकिन ग्रेट करके ही बनाओ। जब तक हम आम को ग्रेट कर रहे हैं तब तक हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है और इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी में ही बनाए, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है घी वाला। इसमें थोड़ी सी जीरा डालेंगे, दो तीन लाल मिर्च डालेंगे और दो तेज़पत्ता डालेंगे।
और इसमें ना हम और कुछ भी नहीं ऐड करेंगे। अब हम डालेंगे इसमें हमारा आम ग्रेट किया हुआ। और इससे ज़्यादा देर नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पर भूनेंगे, क्योंकि इसमें इतना पानी होगा ना कि इसको भूनते रह जाओगे, कलर भी चेंज हो जाएगा, स्वाद भी बदल जाएगा। अब इसमें कुछ मसाला डालेंगे एक मिनट भूनने के बाद, थोड़ी सी जीरा, थोड़ी सी कूटी हुई काली मिर्च, हल्दी ज़रूर डालें क्योंकि हल्दी हेल्दी होता है इसलिए। इसमें हम डालेंगे सेंधा नमक या फिर काला नमक, सेंधा नमक ना हो तो सफ़ेद नमक डालें और कलौंजी ज़रूर डालें, जो मंगरैल बोलते हैं, जवाइन के साथ आता है वो कलौंजी, आहा उसका स्वाद तो और भी बढ़िया आता है। अब इस सबको डाल के भूनेंगे सिर्फ एक मिनट के लिए और फिर हम डाल देंगे इसमें चीनी। चीनी की जगह आप गुड़ या फिर मीठा डाल सकते हैं, जैगरी जिसे जैगरी कहते हैं इंग्लिश में। और चीनी हम अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। यदि आम बहुत खट्टे हैं तो थोड़ा ज़्यादा डाल दें, यदि कम खट्टे हैं तो कम ही डालें। चीनी डाल करके लगातार हम मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक इसको भूनते रहेंगे, जिससे कि चीनी अच्छे से पिघल जाए। चीनी की जगह आम हो, मीठा हो तभी ऐसे ही करेंगे, सेम प्रोसेस लगातार चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है। अब हमारा मुरब्बा बनके तैयार है। इसे हमें हल्का गीला ही, चपचपा ही रखना है, सुखाना नहीं है। ठंडा हो जाए तो एक कंटेनर में रखेंगे, ढक्कन से बंद करके इसे हम फ्रिज में रख देंगे। एक महीना आराम से आप खा सकते हो। और ये वाला जो मुरब्बा जब भी मैं बनाती हूँ ना, मुझे सब्जी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आम बहुत ही खट्टे हैं और सिर्फ आम वाला जितना अच्छा नहीं लगेगा ना, उससे कहीं ज़्यादा धनिया पत्ता के साथ अच्छा लगेगा। तो धनिया पत्ता लेंगे, इसे धो लेंगे और इसे दो चार भाग में काट लेंगे हल्का सा। आम को छील के काट लेंगे। आम और धनिया पत्ता को डाल देंगे मिक्सी जार में। वैसे हमने सुना है कि सिलवट्टा पे पीसा हुआ चटनी बहुत ही टेस्टी बनता है। सुना क्या है, हमने तो पीस के खाया भी है, तो यदि पॉसिबल हो तो ट्राई ज़रूर करें एक बार। अब इसमें डाल देंगे हम तीन चार हरी मिर्च, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ, एक टुकड़ा अदरक का, और ये हमारा चटनी बनके तैयार है। अभी एक दो सामान ऐड करना है, बिना नमक और तेल के चटनी का तो कोई स्वाद ही नहीं है। तो इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के सरसों तेल, नमक स्वाद के अनुसार। और सरसों तेल आपको देखने में ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन चटनी में सरसों तेल बढ़िया से डाला जाए ना तो और भी टेस्टी लगता है, फ्लेवर बढ़ जाता है। तो इतना सारा हमने तेल डाल के बढ़िया से इसको मिला लेना है और इसे हम कंटेनर में बंद करके आराम से पंद्रह से बीस मिनट, बीस दिन तक फ्रीज में Store करके खा सकते हैं। और मैं Store करने जा भी रही हूँ।